आज हम बात करेंगे 2021 के पाँच ऐसे startup आइडियाज़ जो कि आपको अपनी लाइफ में करनी चाहिए, क्योंकि आप सभी को पता है पेंडेमिक आया था हमारे यहाँ पर और कोरोना वायरस के कारण बहुत सारे startup शट डाउन हो गए और बहुत सारे जो start-ups हैं वो नहीं चल पाए। तो उसी के कारण कुछ ऐसे start-ups हैं जो कि उभर के सामने आए थे पेंडेमिक में और जो लोग उससे ज़्यादा कर रहे हैं 2021 में सोच भी रहे हैं और 2021 में उस सारे start-ups को कर रहे हैं जो कि पेंडेमिक के टाइम में जो start-ups मतलब कि लोगों की नज़र में आए थे और जो startup लोगों को हेल्प किया था डोर टू डोर जो सर्विसेज हैं, जो startup पब्लिक को हेल्प कर रही थी जो भी कैटेगरी में, जितना ताकि पब्लिक जो बाहर नहीं जा पाए और उन्हें कन्वीनियंट उनके घर बैठे बैठे ही उन्हें प्रोडक्ट सारे मिल जाएं। तो आज उसी startup के बारे में बात करेंगे, वो पांच कौन से आइडियाज़ हैं जो कि अब अब 2021 में इम्प्लीमेंट में करें लाएंगे आप तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा रहेगा। उसमें टॉप वन पे जो startup आइडिया है वो है फूड सेक्टर में। फूड सेक्टर में क्योंकि आपको पता है कि पेंडेमिक में सभी शॉप्स क्लोज थी, शट डाउन थी, तो लोगों को मतलब खाने पीने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही थी, तो बाहर नहीं जा सकते थे because of pandemic corona virus. तो उनके डोर स्टेप पे जो फूड की जो सर्विसेज थी बहुत फास्ट आ रही थी। लाइक मैं बात करूँ swiggy हो गया, जोमेटो हो गया, तो घर पे किसी को भी खाना खाना होता था तो रेस्टोरेंट में जाने की ज़रूरत नहीं है, घर पे बैठे हैं और उसके घर पे खाना आ गया। तो फूड ऐसा एक लाइन है जिसके अंदर आप बहुत सारे एक डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरी के start-ups कर सकते हैं। फूड में लाइक मैं बात करूं तो ये जैसे ग्रॉसरी हो गया या फिर जो बने हुए जो खाने होते हैं, क्यूजीन्स होते हैं, जो swiggy जोमेटो जो आपको घर पे लाके पहुंचाती है। उसके लाइक मैं बात करूं सी फूड जो रॉ मतलब मीट होते हैं, चिकन होते हैं, सी फूड होते हैं, तो इसका startup. तो क्या आप सभी को पता है कि रेस्टोरेंट्स तो हैं, लेकिन पेंडेमिक के बाद बहुत सारी चीज़ें चेंज हो गई हैं। जो लोग पहले बाहर निकल के रेस्टोरेंट्स में जाते थे वो अब ख़त्म हो चुका है। अब लोग जाना पसंद नहीं, मतलब कि बाहर जाना पसंद नहीं करते हैं, घर से बाहर निकलना पसंद नहीं करते हैं। और रेस्टोरेंट तो दूर की बात है, because restaurant ज़्यादा भीड़ होता है। तो लोग सोचते हैं कि हम घर पे ही रहें और हमारे पास जो हमारा जो एकदम फेवरेट फूड है वो हमें घर पे बैठे बैठे मिल जाए, तो इसमें हम कैसे करेंगे। तो रेस्टोरेंट तो आप खोल नहीं सकते हैं, जहाँ पे लोग तो आएंगे तो फिर रेस्टोरेंट कैसे आप खोलेंगे तो जो आपका सेल होगा। तो उसके लिए क्या एक बहुत अच्छा रास्ता है cloud kitchen. Cloud kitchen क्या होता है? cloud kitchen में आपको एक रेस्टोरेंट खोलने की ज़रूरत नहीं है जहाँ पे लोग आएंगे और आपका सेल्स स्टार्ट होगा, आपके फूड सेल होंगे, ऐसा नहीं है। cloud kitchen में क्या होगा कि आपको एक कहीं ना कहीं किचन सेटअप करना है, वो कहीं भी हो सकता है, एक आपके घर के कॉर्नर पे हो सकता है, या फिर आप एक छोटा सा स्टोर ले सकते हैं जहाँ पे लोगों को आने की कोई ज़रूरत नहीं है। एक छुपा हुआ आप स्टोर कहीं पे खोल सकते हैं जहाँ से उस cloud kitchen से आप सिर्फ खाना ऑनलाइन जो ऑर्डर्स आ रहा है उसे फिल फुलफिल कर सकते हैं डायरेक्ट आपके उस छोटे से स्टोर से, वो डायरेक्ट कस्टमर के घर पे डोर स्टेप पे पहुंच जाए ईजिली और आपको रेस्टोरेंट खोलने की भी ज़रूरत नहीं है। और ये जो फूड का जो लाइन है, जैसे मैंने बताया है कि मीट, रॉ मीट्स हो गए या फिर बने हुए जो फूड्स हो गए लोगों के फेवरेट फूड्स, वो सारे अगर पहुंचाते हैं लोगों के घर पे, और ये जो पहला जो start-up का आइडिया है ये बहुत तगड़े तरीके से बढ़ रहा है और लोग इसमें बहुत काम कर रहे हैं। जैसे लीसियस ब्रांड है, उसके बहुत सारे ऐसे ब्रांड जानते होंगे जो कि रॉ मीट में और swiggy टाइप जितने भी और जोमेटो टाइप स्टार्टअप्स हैं, उसमें ऐसे बहुत सारे लोग अभी लॉन्च कर रहे हैं 2021 में और उनका चल भी रहा है। अब हम बात करते हैं दूसरे नंबर की start-up आइडिया की, वो है ed tech. Ed tech में जानते ही आप, लाइक बाईजूस, बाईजूस जो बहुत बड़ा ब्रांड है इस लाइन में, और पेंडेमिक के बाद में जैसे कि मैंने बात की कि सब कुछ चेंज हो चुका है, हर एक फॉर्मेट चेंज हो चुका हो चुका है। जो बच्चे स्कूल जाते हैं वो स्कूल नहीं जा सकते हैं because of वही पेंडेमिक के कारण। एक साथ बच्चे क्लासरूम में बैठ नहीं सकते हैं, टीचर्स बच्चों को पढ़ाने के लिए स्कूल में जा नहीं सकते हैं, वन टू वन बात कर नहीं सकते हैं, तो सारे टीचर्स अभी घर पे बैठे हुए हैं। तो इसके लिए एक क्या बेस्ट ऑप्शन है, तो ed tech, यानी कि आपको जस्ट लाइक बायजू टाइप ही ऑनलाइन क्लासेस का एक ऐप डेवलप करना चाहिए जिसमें आप सारे अपने स्टूडेंट्स को घर बैठे बैठे आप क्लास दे सकते हैं। वो कोई सा भी क्लास हो, एजुकेशन लाइन में या फिर डांसिंग में या फिर सिंगिंग में, कोई सा भी ऐसा एजुकेशन है जहाँ पे टीचर्स जो बेचारे जाते थे बच्चे के पास में, बच्चों के पास में और पढ़ाते थे स्कूल्स में या फिर ट्यूशन क्लासेस में, लेकिन अब जा नहीं सकते हैं, तो फिर बाईजूस टाइप ही आप एक ऐसा ऐप डेवलप कर सकते हैं और उसमें अपने बच्चों को बोलेंगे सब्सक्रिप्शन बेस पे आप मेरा पैकेज लो और उस पर काम करेंगे तो आपका ये ed tech का start-up जो है बहुत अच्छे तरीके से चलेगा। अब हम बात करते हैं तीसरे नंबर के start-up आइडिया के बारे में, कैब्स, ओला कैब्स या फिर ऊबर्स हैं, ऊबर है तो उसमें बाइक है, कार्स है। तो आप सभी को पता है कि वही सेम चीज़ें पेंडेमिक के बाद लोग अपने अपने कार्स नहीं परचेस कर रहे हैं, है ना, तो क्यों पैसे की प्रॉब्लम हो गई कि सारे काम धंधा बंद हो चुके थे, तो लोग ऐसा तो नहीं कि ज़्यादातर लोग कार ही खरीदने के लिए चले जाएं अगर कहीं उन्हें बाहर जाना है तो, या फिर बाइक परचेस कर लें, ऐसा नहीं है। तो मोस्टली क्या कैब लेते हैं लोग, ओला, ऊबर या फिर उसके जो बाइक्स के सेगमेंट्स लॉन्च हुए थे तो बाइक भी लेते हैं अगर सिंगल जाना हो। तो ये सेगमेंट में अगर आप इसका start-up लॉन्च करते हैं तो सारे लोग अभी इस पे फोकस हैं, कहीं भी किसी को ट्रैवल करना हो या फिर किसी भी अपने डेस्टिनेशन पे जाना हो तो आपके कैब को लेंगे, बुक करेंगे, बाइक हो या फिर कैब हो, और वो उससे उसके थ्रू कहीं भी अपने नियरेस्ट डेस्टिनेशन पे जा सकते हैं। Because of pandemic जो हाल बुरा हो चुके हैं, सबके जो जेब ढीले हो चुके हैं, पैसा ख़त्म हो चुका है, तो that's why cab का business भी बहुत अच्छा चलेगा, क्योंकि लोगों को तो जाना है कहीं ना कहीं तो काम करने के लिए, तो उससे आपका वो start-up चलेगा। तो अब हम बात करते हैं इसके अंदर जो चौथे नंबर का जो start-up है वो है O T T platform. O T T platform यानी कि video content, video content like सेम पेंडेमिक का एग्जांपल ही है। पेंडेमिक में सारे लोग घर बैठे हुए थे और बैठे बैठे क्या करते थे, घर बैठे बैठे सिर्फ और सिर्फ फिल्म, मूवीज़ या फिर वीडियोज़ देखते थे, ऑनलाइन स्ट्रीम करते थे। लाइक अगर एग्जांपल दूँ तो बड़े बड़े ब्रांड्स, प्राइम हो गया, नेटफ्लिक्स हो गया और और भी जी फाइव हो गया, है ना। तो बड़े बड़े ब्रांड्स हैं ott platforms पे वीडियो कंटेंट का। तो सारे लोग पेंडेमिक में बाहर तो जा नहीं था, तो घर पे बैठ के टाइम पास कहाँ करते थे, अपना जो इंजॉयमेंट कहाँ करते थे, वो सिर्फ था टेलीविज़न के ऊपर में, ott platform के ऊपर में। तो इस पेंडेमिक में ये जो अपॉर्चुनिटी है ott platform का, वीडियो कंटेंट का, ये भी एक सामने उभर के आया है। कैसे? अगर मैं बात करूँ बड़े एग्जाम्पल्स की, तो मैंने कुछ दिन पहले आपको एक वीडियो बताया था, श्रेयस तलपड़े ने अपना ott platform लॉन्च किया है नाइन रसा, जिसके अंदर वो थिएटर थिएटर के जो प्रोग्राम्स हैं उसे ott platform पे वीडियोग्राफी करके लॉन्च करेंगे, लाइव इवेंट्स को लॉन्च करेंगे। तो वो भी इस लाइन में उन्होंने भी startup किया है। तो सेम ott platform का जो मार्केट है, अब लोग सीरियल्स को छोड़ रहे हैं, अवॉइड कर रहे हैं, डेली शो जो चलते थे उसे अब लोग भूल रहे हैं। अब टाइम चल रहा है ott platform का, जहाँ पे कंटेंट आपको कुछ दिन के बाद अच्छे से कंटेंट मिलने लगते हैं, मूवीज़ अच्छे से रिलीज़ होते हैं। हॉल में तो रिलीज़ हो नहीं सकता क्योंकि मैंने बताया आपको पेंडेमिक के कारण लोग बाहर जा नहीं रहे हैं, हॉल में बिल्कुल नहीं जा रहे हैं, फिल्म रिलीज़ बिल्कुल नहीं हो रहा है। तो सारे फिल्म और जो वीडियोज़ हैं वो ott platform पे जितने भी बड़े बड़े प्रोड्यूसर्स हैं, एक्टर्स हैं, वो लॉन्च कर रहे हैं ott platform पे। तो अगर आप ott platform का अगर startup करते हैं तो इसका जो अभी पोटेंशियल है बहुत हाई, बहुत हाई है और बहुत लोग इसे देखना पसंद करते हैं। ओटीटी का टाइम ही चल रहा है, डे बाय डे अच्छे से O T P, O T T platforms launch हो रहे हैं और कंटेंट बहुत अच्छे अच्छे आ रहे हैं इसके ऊपर में, और अच्छे बजट में इस पर एक वीडियो भी बन जाता है। तो इसका अगर startup आप करते हैं ott platform का, वीडियो कंटेंट का, तो बहुत ही कूल रहेगा, बहुत ही अच्छा रहेगा आपके लिए। अब हम बात लें, अब बात करते हैं हम पाँचवें नंबर के startup आइडिया के बारे में, वो है डेवलपमेंट, यानी कि ऐप्स डेवलपमेंट करने का, कोडिंग करने का, जो वेबसाइट्स होते हैं उसको कोडिंग करने का, ऐप डेवलप करने का। क्यों ऐसा मैं बात क्यों कर रहा हूँ कि ये जो startup है क्यों चलेगा? एक एग्जांपल बहुत बड़ा है इसके अंदर, shopify. shopify का नाम आप सभी जानते होंगे। बहुत सारे लोग जिसे भी ऑनलाइन business करना होता है और वो सोचते हैं कि मुझे ऑनलाइन अपना स्टोर लॉन्च करना है, तो उन्हें कोई अच्छा प्लेटफॉर्म नहीं मिल पाता है, कोई ऐप्स, ऐप का मार्क जिससे ऐप बनवा नहीं पाते हैं क्योंकि ऐप में तो बहुत पैसा खर्च होता है। तो shopify ऐसा एक प्लेटफॉर्म है जहाँ पे आप फ्री में आप स्टोर डेवलप कर सकते हैं, ठीक है, और उसका एक मंथली कोई चार्जेस होता है जो आपको पे करना होता है, अपना स्टोर क्रिएट कर सकते हैं। तो सेम उसी टाइप से shopify टाइप से ही आपको एक डेवलपमेंट का एक कंपनी खोलना है, एक startup खोलना है, जहाँ पे सारे जो स्टोर्स जिसे भी खोलना है, जिसे भी ऐप डेवलप करना है किसी भी कैटेगरी में, क्योंकि मैंने बताया कि पेंडेमिक में, कोरोना वायरस के टाइम में बहुत सारे जो start-ups है शट डाउन हो गए, सबका business बंद हो चुका है। तो सभी लोग चाहते हैं हम लोग ऑनलाइन business करना। ऑफलाइन business सारा बंद हो चुका था, हर टाइप का business पेंडेमिक में ख़त्म हो चुका था, हो, हो चुका था। तो बहुत सारे लोग ये सोचते हैं कि हमें ऑनलाइन काम करना चाहिए। ऑनलाइन काम क्यों करना चाहिए? ताकि घर पे लोग रहें और हम अपना business भी घर में बैठे बैठे रन करें और हमारे business को अच्छे तरीके से लोग यूज़ कर पाएँ। तो उसके लिए क्या कर रहे हैं लोग, ऑनलाइन आने की सोच रहे हैं, ऐप्स के ऊपर में, वेबसाइट के ऊपर में सारे लोग अपना जो प्रेजेंस है वहाँ दिखाने के लिए सोच रहे हैं ऑनलाइन। तो ऑनलाइन सारे लोग भाग रहे हैं, तो ऐप्स और वेबसाइट की जो डिमांड है बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। तो उसके लिए अगर आप एक कंपनी खोलते हैं shopify टाइप, जहाँ पे लोग आएंगे और आपके प्लेटफॉर्म को यूज़ करके आपसे हेल्प लेके अपना एक ऐप या फिर एक पोर्टल डेवलप करेंगे और अपने business को लॉन्च करेंगे मार्केट में ऑनलाइन सर्विसेज में, तो आपका ये startup बहुत चलेगा, डेवलपमेंट कंपनी अगर खोलते हैं तो। तो बस यही था 2021 का पाँच बेस्ट आइडियाज़ जो कि आपको अभी करना चाहिए ताकि आपका business रन करे और आप अच्छा startup कर पाएँ। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। तो बस यही था आज का वीडियो, फिर मिलते हैं आपसे किसी नेक्स्ट वीडियो में। So entrepreneurs, this is Adarsh and you are watching business skill with Aadarsh Singh, signing off.